Hello, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन से हम views के बारे में देखेंगे कि views क्या होता है S Q L D B two के अंदर और उसको कैसे क्रिएट किया जा सकता है और कैसे क्या क्या उसके एडवांटेजेस हैं। ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको views के बारे में बताऊंगा, फिर हम एक प्रोग्राम के थ्रू व्यू को क्रिएट करेंगे और उसके ऊपर कुछ ऑपरेशन भी ट्राई करेंगे आने वाले सेशंस में। तो सबसे पहले मैं एक कमांड रन कर रहा हूँ, S T R S Q L। यहाँ पे हमारी एक टेबल बनी हुई है कस्टमर्स नेम से, तो मैं उसकी क्वेरी दिखाऊंगा कि वो क्वेरी क्या है। ये वाली क्वेरी है। इस क्वेरी से हमने इस टेबल को बनाया था क्रिएट टेबल कस्टमर्स, जिसमें हमारे पास कॉलम है कस्टमर आईडी जो इंटीजर प्राइमरी की है, नेम जो वैरकैर 50 है, ईमेल है वैरकैर हंड्रेड, फ़ोन नंबर है वैरकैर 10। ठीक है, तो ये कुछ फील्ड्स थी जो हमने कस्टमर के लिए बनाया था, कस्टमर टेबल के लिए। अब मैं इसको हटा रहा हूँ क्योंकि ये ऑलरेडी क्रिएटेड है। अब सपोज मैं इस पर क्वेरी रन कर रहा हूँ, select star from Sharmit one slash customers. ठीक है, ये मैंने एक क्वेरी यहाँ पे रन किया, तो इसने क्या किया, मुझे कुछ डेटा रिटर्न करके दिया जिसमें कस्टमर आईडी है, कस्टमर नेम है और ईमेल है। और यहाँ से अगर मैं F8 प्रेस करूँगा, शिफ्ट F8, तो ये मुझे फ़ोन नंबर भी यहाँ पे शो होगा। ठीक है, तो ये सारे कॉलम्स हैं। अब सपोज रिक्वायरमेंट ऐसी है कि आपको एक क्वेरी ऐसी रन करनी है जिसमें सिर्फ आपको कस्टमर आईडी और कस्टमर का ईमेल की नीड है, है ना, बाकी कॉलम्स की आपकी नीड नहीं है। तो एक तो वे है कि आप यहाँ पे मैनुअली इसको सिलेक्ट करो और हर बार जैसे जब भी मैं क्वेरी चला रहा हूँ तो यहाँ पे मैं लिखूँगा F4 लूँगा इसको और फिर यहाँ से मैं कॉलम सेलेक्ट करके उनको प्रिंट करूँगा, तो वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग हो जाता है। इस केस में हमारे पास बहुत ही लिमिटेड कॉलम है, 3-4 कॉलम ही है, तो उतना आपको लग नहीं रहा होगा। बट सपोज आप ऐसे 100 ऑफ कॉलम्स के ऊपर वर्क कर रहे हो और उसको बार बार आपको इस तरह से फिल्टर आउट करके कुछ स्पेसिफिक कॉलम शो करने हैं, तो वो टाइम टेकिंग होता है। तो उस इशू को रिजॉल्व करने के लिए हमारे पास आता है व्यू। व्यू क्या करता है, व्यू एक तरह से वर्चुअल टेबल है, जो भी आपकी एक ओरिजिनल टेबल है या बेस टेबल आप उसको बोलते हो, तो उस बेस टेबल के ऊपर अगर हमारे को कुछ फिल्टर से डेटा निकालना है और उस फिल्टर वाले डेटा को एज ए टेबल कंसिडर करना है, तो उस केस में हम व्यू का यूज़ करेंगे। ठीक है, तो व्यू क्या होता है, एक वर्चुअल टेबल होता है जो आपको सिर्फ एक रेप्लिका शो करता है आपके ओरिजिनल बेस टेबल के डेटा का। तो ये कस्टमर हमारी क्या हो गई, ये हमारी हो गई बेस टेबल। कस्टमर जो टेबल है वो बेस टेबल है। अब इसमें से कुछ स्पेसिफिक डेटा किसी कंडीशन बेस पे हम एक व्यू बना सकते हैं। जैसे अगर मुझे सिर्फ कस्टमर आईडी और कस्टमर नेम के लिए डेटा चाहिए तो मैं क्या करूँगा, इसका एक व्यू बना दूंगा। वैसे ही अगर मेरे को सिर्फ नेम और ईमेल चाहिए तो मैं उसका भी व्यू बना सकता हूँ। तो व्यू का एडवांटेज क्या होगा कि एक बार हमने व्यू बना लिया तो नेक्स्ट टाइम हमारे को वो क्वेरी रन करने की नीड नहीं है, हम डायरेक्टली उस व्यू को एज ए टेबल रीड कर सकते हैं। ठीक है, तो अब देखते हैं कि व्यू बनता कैसे है।
उसके लिए मैं F3 करूँगा यहाँ से और हम चलते हैं प्रोग्राम पे। तो मैंने यहाँ प्रोग्राम क्रिएट किया हुआ है, SQLrpgle के थ्रू ही बनाएंगे हम। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, सबसे पहले हमने एक कांस्टेंट रखा है, ये आपको हर SQL प्रोग्राम में मिलेगा। तो SQL state underscore valid जिसमें फाइव टाइम जीरो रख के हमने एक वेरिएबल डिक्लेयर कर दिया कांस्टेंट, ठीक है। इसको हम यूज़ करेंगे अपनी क्वेरी को वेरीफाई करने के लिए कि वो क्वेरी एग्जीक्यूट प्रॉपरली हुई या नहीं। बाद में हमने क्या किया, कमिटमेंट कंट्रोल को commit equals to star none पे सेट करके रखा हुआ है। और फिर हम हमारी मेन क्वेरी जो चला रहे हैं वो है व्यू के लिए। तो व्यू कैसे बनता है, आपको सिंपल लिखना है एग्जैक्ट एसक्यूएल। अब यहाँ पे हम क्या लिख रहे हैं, create view cust view. Create view तो हो गया हमारे यहाँ पे कमांड कि Create View, व्यू क्रिएट करना है, उसका नेम क्या होगा, कस्ट व्यू, और वो कैसा होगा, as select customer ID comma email from Sharmit one slash customers. तो ये क्या करेगा, कस्टमर्स टेबल से जो शर्मित वन लाइब्रेरी में है उसके दो कॉलम को रीड कर रहा है। तो यहाँ पे आप देखोगे ये हमारी वो सिर्फ क्वेरी है, जैसा हम नॉर्मली करते थे अब तक कि फिल्टर करने के लिए कॉलम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो एक बार आप इस तरह से वो सारे स्पेसिफाई कर दोगे और उसका व्यू बना दोगे कस्ट व्यू नेम से। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप इस कस्ट व्यू को एज ए टेबल रीड करोगे, मतलब मैं इस पर अगर select star from cust view करूंगा तो मुझे वही डेटा दिखेगा जो मैंने यहाँ पे इसके व्यू में कंसिडर कर रहा था, मेरे को एक्स्ट्रा डेटा नहीं शो होगा, ठीक है। और जैसे ही ये क्वेरी एग्जीक्यूट हो जाएगी फिर हम चेक करेंगे कि अगर SQL state SQL state underscore valid है तो डिस्प्ले कर देंगे व्यू क्रिएटेड, एल्स हम प्रिंट करेंगे डिस्प्ले एसक्यूएल स्टेट और query ended with an error. और लास्ट में हमने INLR को ऑन किया हुआ है, ठीक है। तो ये एक सिंपल सा प्रोग्राम था, इसको अब हम कंपाइल करते हैं। कंपाइल हो गया, कॉल करते हैं तो ये कॉल हो गया और मैसेज मिला हमारे को व्यू क्रिएटेड है। अब इसको वेरीफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले वर्क ओबीजे कमांड रन करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे कस्ट व्यू, कस्ट व्यू। आप चाहो तो यहाँ पे लाइब्रेरी भी स्पेसिफाई कर सकते हो क्योंकि हमने एक लाइब्रेरी के अंदर उसको बनाया है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि कस्ट व्यू क्रिएट हो चुका है और इसका टाइप क्या आ रहा है, LF। तो अगर आपने आरपीजी में पहले वाला कॉन्सेप्ट चेक किया था कि कैसे हम लॉजिकल फाइल्स को बनाते हैं, LF बनाते हैं, तो वो सेम कॉन्सेप्ट है। LF भी आपको क्या करता था, एक वर्चुअल व्यू प्रोवाइड करता था, एक टेबल वर्चुअली आप क्रिएट करते थे और उसके ऊपर आप कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करते थे, ठीक है। वैसे ही हमारे पास क्या होता है, व्यू होता है। तो व्यू का एट्रीब्यूट आप देख रहे हो तो वो भी LF ही है जो वर्चुअली डेटा को होल्ड करता है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ से वेरीफाई कर लिया कि हमारा व्यू बन गया। अगर आप इसकी और डिटेल देखना चाहते हो तो यहाँ पे ऑप्शन 8 लेके चेक कर सकते हो कि ये कब बना, क्या डेट था, क्या टाइम था, ठीक है, ये सब हो गया। अब हम चलते हैं अपनी एस टी आर स्क्रीन पे।
यहाँ पे हम डायरेक्ट क्वेरी चलाएंगे, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम। पहले तो मैं ये टेबल वाला क्वेरी रन करके दिखाता हूँ वापस से। तो यहाँ पे देखो अब सारा डेटा आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, एक डेटा बनाएंगे पर वो पिक करेंगे सिर्फ कस्ट व्यू से। तो कस्ट व्यू मैंने लिखा और एंटर किया, तो यहाँ पे मुझे सिर्फ वही डेटा मिला जो मैंने मेरे व्यू को कस्टमाइज़ किया था, है ना। तो यहाँ पे सिर्फ मेरे को कस्टमर आईडी, ईमेल मिल गए इन सब यूजर्स के। तो अब इससे एडवांटेज क्या हुआ कि नेक्स्ट टाइम मेरे को जब भी इन सब इन्हीं दो कॉलम की नीड है तो मैं बार बार अपनी क्वेरी में फिल्टर नहीं करूँगा। मैंने एक ऑलरेडी व्यू बनाया हुआ तो मैं सिंपल उस व्यू के ऊपर वैल्यू को क्वेरी को हिट करूँगा और वो क्वेरी मेरे लिए डेटा रिट्रीव करके लाएगी। ठीक है, तो ये एक एडवांटेज था। तो इसमें हमने समझा कि एक तो ये एक्चुअल में डेटा होल्ड नहीं कर रहा है ना, ये वर्चुअल है। इसमें अगर हम कुछ वो हम आने वाले सेशन में भी कवर करेंगे कि अगर इंसर्शन परफॉर्म होगा तो वो क्या डिफरेंट होगा उसमें, है ना। पर अभी इस सेशन के लिए आप इतना ही समझो कि जब भी हम किसी व्यू को क्रिएट करते हैं तो वो वर्चुअली क्रिएट होता है, उसका खुद वो खुद कभी डेटा स्टोर को नहीं, डेटा को स्टोर नहीं करता। और नेक्स्ट टाइम जब भी हम इस व्यू को यूज़ करेंगे तो वो उस टेबल का एक तरह से सबसेट आपको ला के दिखाता है वर्चुअली। वर्चुअल का मतलब यही होता है कि जब आपका जो एक्चुअल जो बेस टेबल है वहाँ पे जो डेटा है उसकी एक रेप्लिका आपको वो शो कर रहा है। ठीक है, अब इसको आप चाहो तो कस्टमाइज भी कर सकते हो। अगर कस्टमाइज करने के लिए आप अपनी कोई और कंडीशन डालना चाहते हो कि मुझे इस पर्टिकुलर कस्टमर आईडी के लिए ही हमेशा व्यू को बनाना है, तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। जैसे अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं F9 करके, तो मैंने क्या किया, Create View कस्ट व्यू, इसको कर देते हैं कस्ट व्यू वन, एक और व्यू बना रहे हैं हम एज सेलेक्ट, हमने सेलेक्ट क्वेरी डाल दी। अब चाहो तो आप यहाँ वेयर वेयर कंडीशन डाल सकते हो। तो वेयर में हम डाल देते हैं वेयर और यहाँ पे लिखते हैं कस्टमर आईडी इज वन। तो ये क्या करेगा, सिर्फ उसी को लेके आएगा जहाँ पे कस्टमर आईडी वन है। व्यू क्रिएट हो गया। अब इस पर चला के देखते हैं, select star from Sharmit one slash cust view one. तो फिल्टर डेटा सिर्फ फर्स्ट कस्टमर का ला रहा है, है ना। इस इस टेबल के अंदर क्या हमारे पास सिर्फ एक ही डेटा है। मान लो हमारे पास थाउजेंड्स ऑफ रिकॉर्ड है जिसमें सिर्फ कस्टमर आईडी वन है और हमारे को वही डेटा चाहिए जिसके वही ईमेल चाहिए जिसके कस्टमर आईडी वन है। तो उस केस में हम बार बार फिल्टर डालने से बेटर है कि एक क्वेरी ही बना लेंगे, जो क्वेरी क्या करेगी, जो क्वेरी व्यू को क्रिएट करेगी और फिर उस व्यू को हम हमारे नीड के अकॉर्डिंग कॉल कर सकते हैं, उससे डेटा रिट्रीव कर सकते हैं। तो ये भी वर्चुअली स्टोर हो रहा है। ठीक है, वर्चुअली ये आपको उसी टेबल का एक पार्ट शो कर रहा है। तो इसके एडवांटेज बहुत सारे हैं। एक तो सिक्योरिटी का एडवांटेज है कि आप एक्चुअल डेटा पे वर्क ना करके आप एक व्यू प्रोवाइड कर रहे हो और उस व्यू पे खाली हम चेक कर पा रहे हैं कि क्या क्या डेटा है। अभी सपोज आप किसी प्रोजेक्ट पे वर्क कर रहे हो जहाँ पे आप अपने मेन टेबल का डेटा एक्सेस नहीं देना चाहते किसी को, क्योंकि वो डेटा थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है, तो उस केस में हम व्यू बना सकते हैं। अगर जैसे कोई यूनिवर्सिटी का टेबल है, बहुत बड़ी एक यूनिवर्सिटी का टेबल है हमारे पास जिसमें कस्टम स्टूडेंट के सारे डिटेल्स हैं, फैकल्टी के डिटेल्स हैं। तो उस केस में हम अपने स्टूडेंट्स को अगर कुछ डेटा शेयर करना चाहते हैं तो उस केस में पूरी टेबल शेयर ना करके हम एक व्यू बना देंगे और उस पूरी टेबल में से जो स्टूडेंट से रिलेटेड डेटा है सिर्फ उसको वहाँ पे मेंशन करके उस व्यू को एज ए टेबल स्टूडेंट्स को शेयर कर देंगे। तो स्टूडेंट जब भी उस टेबल को एक्सेस करेगा तो उसको कंसिडर ऐसा ही होगा वो कि वो किसी टेबल को एक्सेस कर रहा है, पर एक्चुअल में वो क्या करता है, वो एक वर्चुअल टेबल को एक्सेस कर रहा है। ठीक है, इसका एग्जांपल मैं इस तरह से बता रहा हूँ, जैसे हमारे पास एक यूनिवर्सिटी की टेबल है तो उसमें हमारे पास स्टूडेंट नेम है, ठीक है, ये कॉलम में बना के बता देता हूँ। स्टूडेंट नेम है, मार्क्स है, ठीक है, फैकल्टी फीडबैक। तो इस तरह से मान लो कि एक हमारे पास है टेबल यूनिवर्सिटी की और यहाँ पे फैकल्टी नेम, इस तरह से एक टेबल है जो हमारी यूनिवर्सिटी मेंटेन करती है, जहाँ पे वो सभी स्टूडेंट का नेम स्टोर करती है, मार्क्स स्टोर करती है और फीडबैक और फैकल्टी का नेम जिसने वो फीडबैक दिया है। अब इस सिनेरियो में क्या है कि पूरी यूनिवर्सिटी को तो ये डेटा दिखना चाहिए क्योंकि ये सब उनके लिए नीडफुल है, बट कस्टमर को हम जब मार्क्स शेयर कर रहे हैं तो हम चाहते हैं कि खाली कस्टमर जो स्टूडेंट है, कस्टमर ने स्टूडेंट को जब हम मार्क्स शेयर कर रहे हैं तो वो सिर्फ इतना ही डेटा एक्सेस करें, ये दोनों उसके लिए नीडफुल नहीं है। या किसी किसी कंडीशन में हम क्या फीडबैक भी शेयर करना चाहते हैं कि आपको फीडबैक क्या मिला, बट वो एनोनिमस होना चाहिए, हम ये नहीं बताना चाहते कि कौन से फैकल्टी ने आपको क्या फीडबैक दिया, तो हम सिर्फ ये तीन कॉलम शेयर करेंगे, है ना। तो उस केस में अगर हम उनको मेन टेबल का एक्सेस दे देंगे तो वो पूरा डेटा देख सकते हैं एक साथ, क्योंकि वो बार बार फिल्टर नहीं करेंगे, वो स्टार क्वेरी चलाएंगे और वो पूरा डेटा दिख जाएगा। पर हम क्या कर रहे हैं, हम उसका व्यू बना रहे हैं, तो ये इतना पार्ट का एक व्यू बना दिया। अब ये व्यू का एक्सेस उनको दे दिया कि इस तरह से आपके पास एक व्यू है, टेबल है, उस टेबल को आप यूज़ कर सकते हो। तो जब भी वो टेबल को एक्सेस करेंगे तो उनको बार बार यही डेटा मिलेगा, फैकल्टी नेम नहीं मिलेगा, जबकि वो इस, इस बेस टेबल में स्टोर है पर उनको शो नहीं होगा। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा फीचर है व्यू का कि आप वर्चुअल एक रेप्लिका बना सकते हो अपने टेबल की और उसमें उसके थ्रू आप अपने डेटा को एक्सेस कर सकते हो। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट था व्यू का। अब इस इसके बाद वाले सेशंस में हम इसके कुछ ऑपरेशंस भी परफॉर्म करके देखेंगे और इसके कुछ टाइप होते हैं वो भी समझेंगे क्या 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 टाइप होते हैं। इस सेशन में जो मेनली हमने यूज़ किया था वो था सिंपल व्यू। ठीक है, सिंटेक्स बहुत ही आपको दिखाता हूँ एक बार वापस से। तो सिंपल व्यू हम इसको क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि आप देखोगे यहाँ पे सिर्फ एक ही बेस टेबल का हम यूज़ कर रहे हैं, है ना। तो ये टाइप हो गया इसका। तो इस सेशन में हमने सिंपल बेस सिंपल व्यू को समझा जहाँ पे सिर्फ एक ही बेस टेबल है। आप व्यू में क्या कर सकते हो, बहुत सारी टेबल से मिक्सअप करके भी डेटा निकाल सकते हो, पर अभी हम वो नहीं कर रहे, हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, एक ही बेस टेबल का यूज़ कर रहे हैं, इसीलिए इसको सिंपल बोलते हैं कि ये सिंपल व्यू है, यहाँ पे सिर्फ एक ही बेस टेबल है जिसका डेटा हम एक्सेस कर रहे हैं। नेक्स्ट सेशन में हम और भी टाइप को समझेंगे, क्या क्या डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं हमारे पास, और साथ में कुछ ऑपरेशंस को भी समझेंगे। ठीक है, तो आई होप ये सेशन आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस होगा। So thank you for watching Tech Sharmit.